नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुशील और स्वागत है दोस्तों आप सभी का SKstudytimes में। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे profit and loss यानी कि लाभ और हानि के पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो Exams में बार बार पूछे जाते हैं और भी बहुत बहुत आसान ट्रिक से हम लोग बताएंगे दोस्तों। तो इस वीडियो को आप दोस्तों लास्ट तक देखिए ताकि एक भी प्रश्न आपका एग्जाम में ना छूटेगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग चलते हैं क्वेश्चंस की ओर। अगर बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कहता है कि एक व्यक्ति एक रुपया में दोस्तों दो की दर से एक प्रकार के केले और एक रुपया में तीन की दर से दूसरे प्रकार की केले खरीदता है। यदि वह दोनों प्रकार के केले बराबर संख्या में खरीदकर, ठीक है दोस्तों, कुल केले को 20% के लाभ पे बेच दे तो प्रति दर्जन केले का विक्रय मूल्य क्या होगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस को बनाने के लिए बहुत ही शॉर्ट ढंग से हम बनाएंगे दोस्तों। यहाँ कहता है कि एक रुपया में दो की दर से केला, यानी कि दोस्तों दो केला का जो मूल्य निकल के आएगा, ठीक है मेरे दोस्तों, दो केला का जो मूल्य निकल के आएगा, दो केला का मूल्य होगा एक रुपया। तो यहाँ से जब दो केला का मूल्य एक रुपया तो छः केला का मूल्य, चूंकि बराबर कह रहा है और प्रति दर्जन पूछ रहा है, तो छः केला हम इधर छः केला इधर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो छः केला का मूल्य दोस्तों क्या हो जाएगा, तो छः केला का मूल्य हो जाएगा एक बटा दो मल्टीप्लाई छः, यानी कि कितना रुपया, तीन रुपया हो जाएगा। अब ये दूसरी पे चलते दोस्तों कि एक रुपया में तीन की दर से, यानी कि एक रुपया में तीन केला देता है, तो तीन केला का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा दोस्तों, एक रुपया हो जाएगा। यानी कि खरीदता है बेचारा तो तीन रुपया में एक केला मिलता है, तो तीन केला का, सॉरी, एक रुपया में तीन केला मिलता है, तो तीन केला का जो मूल्य होगा एक रुपया होगा। तो इसलिए छः केला का जब मूल्य निकालेंगे दोस्तों तो एक बटा तीन मल्टीप्लाई छः यानी कि दो रुपया हो जाएगा। आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों, तीन रुपया छः केला का मूल्य ये हो गया और छः केला का मूल्य दो रुपया ये हो गया, यानी कि टोटल का टोटल इसका दोस्तों जो सीपी आया, सीपी आया कितना आया, पाँच रुपया। खरीदा कितना में, पाँच रुपया में। तो अब क्या कहता है कि खरीद कर कुल केले का बीस परसेंट लाभ लेना है उसको, तो यहाँ से उसका दोस्तों सीपी मात्र पाँच ही है। अगर पाँच रुपया में वह खरीदा है, ठीक है, और लाभ कितना लेना है, एक सौ बीस रुपया, तो यहाँ से एक सौ मल्टीप्लाई एक सौ बीस कर दिए, चूँकि बीस परसेंट का लाभ लेना है इसलिए एक सौ बीस से मल्टीप्लाई किया, उसमें बीस परसेंट जोड़ दिया गया है। तो यहाँ से ये और ये कैंसिल हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, और यहाँ से इसको काट दीजिए, पाँच दूनी दस और ये दो से कट जाएगा दो छः का बारह, यानी कि छः रुपया जो होगा दोस्तों, यहाँ से छः रुपया जो हो जाएगा इसका राइट आंसर होगा, छः रुपया उसका विक्रय मूल्य हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए दोस्तों बिल्कुल राइट आंसर होगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको समझ में आ गई होगी, कहीं भी दिक्कत नहीं हुई होगी। चलेंगे दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
जी हाँ मेरे दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि किसी वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का 80% है, तो उस वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का कितना प्रतिशत। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चंस जो है Exams में बार बार पूछे जाते हैं, तो इसे आप जरूर ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि आने वाले Exams में इस तरह के क्वेश्चंस दोस्तों पूछे ही जाते हैं। तो चलिए दोस्तों क्या देखते हैं कि एक वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का 80% है, तो विक्रय मूल्य का 80% दोस्तों, तो एसपी मेरा सेलिंग प्राइस अगर 100 हो गया तो सीपी जो होगा इसी का ना 80% है, इसी का अगर 80% हम निकाल देते हैं तो यहाँ से हमारा सीपी कितना आ गया दोस्तों, 80 आ गया। तो अब कहता है कि विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का, जी हाँ मेरे दोस्त, क्रय मूल्य जब का कहेगा तो क्रय मूल्य को हमेशा कहाँ रखेंगे, नीचे रखेंगे। अगर यहाँ विक्रय मूल्य का कहता तो विक्रय मूल्य को हमेशा नीचे रखेंगे। तो यहाँ से दोस्तों विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का कितना प्रतिशत है, तो इस तरह को दोस्तों फटाक से क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस को ऊपर रखेंगे, ठीक है, कॉस्ट प्राइस को नीचे रखेंगे और मल्टीप्लाई कितना से कर देंगे, 100, चूँकि परसेंटेज निकाल रहे हैं। तो अब यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन पे ये ये कैंसिल हो गया, यहाँ से पाँच दूनी दस, चार दूनी आठ और यहाँ से काट दीजिए तो पच्चीस चौक एक सौ। आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे दोस्तों, यहाँ से ये पाँच मल्टीप्लाई पच्चीस, जब इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए दोस्तों कितना आएगा, एक सौ पच्चीस परसेंटेज आएगा, जो कि ये विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का 125% होगा, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे, कहीं भी दिक्कत नहीं हुई होगी। जो जहाँ भी दिक्कत है आप कमेंट करके जरूर पूछे दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको अच्छी भी लग रही है दोस्तों तो लाइक भी कर लीजिएगा। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जी हाँ मेरे दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके यहाँ पे क्रय मूल्य हो जाएगा दोस्तों, क्रय मूल्य का 150% हो तो उस वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का कितना प्रतिशत है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सेम क्वेश्चन से थोड़ा सा डिफरेंसेस है। तो क्या कहता है कि उस वस्तु का विक्रय मूल्य उस वस्तु का क्रय मूल्य का, तो यहाँ पे अगर सीपी दोस्तों हमारा 100 हो गया, ध्यान से देखिएगा इसमें यहाँ से दोस्तों, तो 150% है, यानी कि एसपी जो हो जाएगा दोस्तों कितना हो जाएगा, अरे मेरे भाई मेरे दोस्त, 100 का 150% बटा 100 तो 185 होगा ना, कंफ्यूजन नहीं होना, ओ सॉरी, कंफ्यूजन नहीं होना है थोड़ा भी आपको, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं होना। तो सीपी जब 100 तो एसपी यहाँ से क्या हो गया 150, अभी जस्ट आपको निकाल के रख दिए थे। तो यहाँ से कहता है उस वस्तु का क्रय मूल्य उस वस्तु के विक्रय मूल्य का कितना प्रतिशत, जस्ट बताए थे कि अगर विक्रय मूल्य का रहेगा तो विक्रय मूल्य कहाँ आएगा दोस्तों, नीचे आएगा, ये आपको ध्यान देना होगा। तो 150 और मल्टीप्लाई परसेंटेज लाभ वगैरह नहीं दे रहा इसलिए 100 से कर देंगे। तो यहाँ से ये और ये कैंसिल हो गया दोस्तों। अब यहाँ से काट दीजिए, दो पच्चे दस, तीन पच्चे पंद्रह, तो यहाँ से एक सौ मल्टीप्लाई दो यानी कि दो सौ बट्टा तीन प्रतिशत दोस्तों राइट आंसर हो रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी दोस्तों बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप समझ गए होंगे, कहीं भी दिक्कत नहीं हुई होगी। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बहुत ही कम समय में दोस्तों पांचों प्रश्न आपको करना है। कहता है कि किसी वस्तु के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात पाँच अनुपात छः है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का कितना प्रतिशत है। जी हाँ मेरे दोस्त, सीपी जो दिया है अनुपात सीपी अनुपात एसपी है, ठीक है, पाँच अनुपात छः है, इसके बीच का अंतर दोस्तों अब देखेंगे, कहता है कुछ नहीं इसमें दिया है कि क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का, तो विक्रय मूल्य का जो ही आ गया तो विक्रय मूल्य कहाँ रखेंगे, पाँच बट्टा छः मल्टीप्लाई एक सौ। बहुत ही आसान है, इसमें कुछ नहीं है दोस्तों, बहुत ही ईजी है, तुरंत आप बना दीजिएगा। तीन दूनी छः, पचास दूनी एक सौ, ठीक है। तो यहाँ से इसको जब मल्टीप्लाई कीजिएगा तो पच्चीस पच्चीस यानी कि ढाई सौ बटा तीन परसेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर दोस्तों कौन सा हो जाएगा, तो डी बिल्कुल राइट आंसर होगा। ये तो मात्र दो सेकेंड में बनने वाला सवाल है, ठीक है दोस्तों। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जी हाँ मेरे दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे कहता है कि यदि किसी वस्तु को 10 परसेंट के लाभ की अपेक्षा दोस्तों 25 परसेंट के लाभ पर बेचने से 105 रुपये अधिक मिलते हैं तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। ये क्वेश्चंस ढंग का है दोस्तों, एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या कहता है कि दस रुपया दस परसेंट के लाभ की अपेक्षा दोस्तों 25 परसेंट का लाभ कमा लिया। 10 परसेंट लाभ की अपेक्षा दोस्तों कितना का लाभ कमा लिया, 25 परसेंट का लाभ कमा लिया, यानी कि कमाना था 10 परसेंट और कमा लिया 25 परसेंट, तो कितना एक्स्ट्रा कमाया, 15 परसेंट का एक्स्ट्रा लाभ कमा लिया। आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन दोस्तों, 15 परसेंट का एक्स्ट्रा लाभ कमा लिया। तो यही 15 परसेंट ने 105 जो अधिक बढ़ा है, तो यही 15 परसेंट यानी कि दोस्तों 105 जो कमाया है यही 15 परसेंट के बदौलत कमाया। तो यहाँ से मल्टीप्लाई यानी कि 15 परसेंट इक्वल टू एक सौ पाँच, तो एक परसेंट क्या हो जाएगा, एक सौ पाँच बटा पंद्रह, और ये परसेंटेज निकालना है तो मल्टीप्लाई हंड्रेड हो जाएगा। अब यहाँ से काट दीजिए पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, तो सात मल्टीप्लाई एक सौ यानी कि सात सौ जो उसको उसका क्रय मूल्य हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर होगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे, कहीं भी आपको दिक्कत नहीं हुई होगी। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों लाइक कर लीजिएगा और हो सके तो अपने दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको कॉम्पिटिटिव Exams के लिए गणित, रीजनिंग, जनरल साइंस और जनरल नॉलेज तथा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के वीडियो देखने को मिलेगा। और ज़्यादा वीडियो देखने के लिए और हमेशा अपडेटेड रहने के लिए दोस्तों आप SKstudytimes को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ दोस्तों अपने दोस्तों के बीच में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आज के लिए इतना ही रहने दीजिए दोस्तों, मिलेंगे हम लोग नई वीडियो में नई जोश, नई एनर्जी, नई मॉर्निंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अपने आसपास स्वच्छता बनाए रखिए। धन्यवाद।